हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एड तो कॉरोना वाक्सीन पर आज दुनिया भारत का दम देख रही है है हैदरबाद पहुंच चुके हैं इस वक्त कई देशों के राजनाएक तस्वीरे आपको दिखा दते हैं यह हैदरबाद एरपोर्ट की तस्वीरे हैं और आप देख रही हैं राजनाएकों का यह बड़ा दल जो इस समय हैदरबाद पहुंच चुका है है हैदरबाद एरपोर्ट पर उनका स्वागत करते हुए और अब यहां से वो कंपनी जो वाक्सीन बनाने में जुटी हुई हैं वहां का रोक करेंगे यह राजनाएक देखे 60 से ज्यादा 64 देश हैं उनके यह नुमाइंदे हैं उनके यह वरिश प्रते निधी हैं राजनाएक हैं जो पहुँचे हैं इस वर जायजा लेने के लिए और फिर जाहर सी बात है दुनिया को इंतजार है कोरोना से जंग लड़ने वाली इस वैक्सी अब के तौर पर भी भारत की तरफ बड़ी उमीद से दुनिया देख रही है ऐसे में डॉक्टर धीरजकॉल सबसिक किफाइती भी क्या भारत में बनने वाली वैक्सीन रहने वाली है यह भी एक बड़ा अट्राक्शन होगा इन राजनेकों के लिए जो हैदरबाद यूएस, यूके के डेलिगेट्स आपको शहर नहीं दिखेंगे वहाँ पर लेकिन सबसाहरा एफ्रिका, साओट इस्ट एशिया, इस्टर यूरोप, एजिया, इस्टर एशिया के आपको डेलिगेट्स दिखेंगे जिनके लिए बहुत ज़रूरी है कि कॉस्ट एफेक्टि दिखने में आ रही है जो as of now third stage के पास है और approval के कुछ ही एक दो हफते में दिख जाएगा, वो है Moderna की AstraZeneca और Oxford की vaccine जो भारत के अंदर सिरम में multiply हो रही है और उसके बाद भारत Biotech और Zydus, यह दो और companies हैं जो कि बहुत ही low cost में बनाएंगी और Novavax की भी pricing shed अब reduce होगी, ज definitely number one when it comes to low cost vaccine as of now. झाल